इस वीडियो नमबर 8.3 and we are going to discuss another numerical on it. इस था इस था नूमेरिकल विद कैविटीज नौन कंडुक्टिंग स्फियर विद कैविटी. आओ दिखाओं कैसे होता है. एक तो पहली बात कि यह जो कैविटी है यह स्मेट्रिकल नहीं है. what I mean to say कि जैसे पिछली बार हमने एक question किया जिसमें एक non-conducting ही sphere था लेकिन cavity इस तरह की थी, this was the cavity, खाली जगा थी नहीं ये, तो ये खाली जगा थी लेकिन हम इसका area बता सकते थे बड़े sphere में से हमने छोटा sphere minus कर दिया, तो काम बन गया लेकिन अब इस तरह की figure में जैसे आप दिखाई दे रही है, अब इतना portion जो बच गया, ये ये portion जो बच गया, इतना इन cases में वैसा काम नहीं चल पाएगा, बिल्कुल भी नहीं चल पाएगा, अब ऐसे questions को जो symmetrically, unsmetrically placed cavities होती हैं जहां पे, वहां पे हम क्या करते हैं, वही देखो, करना क्या है, मैं पहले बता देता हूँ, आपको थोड़ा figure से एक लेते हैं, ये बड़े वाले sphere का radius कितना है, 4R चोटे वाले sphere का radius कितना है, R और दोनों के centers में distance कितना है 2R, इतनी information आपके बास होनी चाहिए तब ही question हो पाएगा, ऐसे नहीं हो पाएगा और आपने, इदर से distance है, 8R उदर से आपने क्या calculate करना है इस point P पे आपने electric field calculate करना है देखो, हमने क्या किया, हमने पूरा sphere मान लिया, ये, देखो ये तो गलत है, पूरा sphere तो है नहीं इदर तो खाली था, खाली था तो हमने इतने portion ये negative मान लिया समझे रहे हो बात, अगर आपने इतना plus किया, इतना portion अगर आपने plus कर दिया, तो इतना ही minus कर दिया तो अगर इसमें positive charge या अगर तुने मान लिया पूरा सारी जगा तो इतना negative जब ये इसके साथ combine करेगा, तो ये cancel कर देगा तो this is the methodology we are going to follow in such questions इसमें तीन category के questions है मैं बता देता हूँ आपको पहले, first वाली category में आपका जो point है वो दोनो sphere से बाहर है, अब मैं दोनो sphere बोल सकता हूँ ना इसको, अब स्फियर होगे, हमने उस एक body को दो स्फियर मान दिया, एक के अंदर चार्ज है positive q throughout uniformly placed, symmetrically placed और दूसरे में है minus q minus q, इसलिए उसकी charge density को minus delta लिखा है, ठीक है फिर तीसरी बात देखना अब इसका हमने electric field अलग से निकाला, इसका जो electric field है इसकी direction ऐसी है इसको, इसको, आप e-p पे लिख रहे हो, इसको मैंने आगे जाके notation use भी की है, इसको आप लिख लो e-p dash निकालना क्या है आपने, e-p लिख क्या रहा हूँ, e-p dash e-p dash की direction कैसी है, ऐसी बनाईए मैंने कहा निकालनी है, 8R पे बाहर है की अंदर, बाहर बाहर के लिए formula आपको बताएं है मैंने बाहर के लिए simple formula आपको मालूम है क्या, लिखा है मैंने नहीं लिखा तो ये लो k q upon r k q upon r square electric field के लिए गलत लिखा गलत लिखा r square ऐसा पता है आपको r किसको लिखते हैं r square किसको लिखते हैं r की value यहां कितनी given है, 8R तो इसलिए ये 8R दिखाई दे रहा है आपको ये लिख दिया हमने, समझ आ गया हमें अब q की language में उसने बात ही नहीं की हुई उसने बात की हुई है row की language में, row क्या होता है ये k की जगा ये लिख दिया q की जगा देखो क्या लिखा है row into volume volume देखो कैसे लिखा है 4 by 3 pi r cube r कितना है 4R, उसका cube 64, ये 64 का cube 64 होता है ये 64, 64 यहां से cancel हो जाएंगे ठीक है, ऊपर से ये 4 pi और 4 pi भी cancel हो जाएंगे, लेकिन 3 बचा हुए तो 3 नीचे आगया तो ये answer आगया तो electric field due to the whole sphere ये आपने बड़े मज़े से निकाल लिया फिर आप छोटा whole sphere महला जब मैंने पूरा consider कर लिया, पूरा तो है नहीं इसका नाम क्या रखा आपने, मैंने क्या नाम रखा आप इधर change कर लेना, आप इसको लिख देना इस point को P नाम दे देना और इसको लिखना E P dash तो E P dash आपने निकाल लिया यहाँ जिसकी value ये है और जिसकी direction ये है ठीक है, आगे चलें अब आगे छोटा sphere वो कितनी दूर है उससे point छोटे sphere से कितनी दूर point है छोटे sphere से ये point जो है 6R दूर है चेक कर लो इन दोनों के बीच का distance कितना है 2R है न, अगर यहाँ से यहाँ तक ये distance जो है वो 8R है तो ये distance कितना होगा 6R, इसलिए 6R लिखा हुगा ठीक है, चलें वापिस ठीक है, फिर अब देखो, अब यहाँ पे हमें क्या दिखाई दे रहे है, अब यहाँ पे क्या दिखाई दे रहे है, मैं बताता हूँ आपको, यह वाला point भी बाहर है इसके लिए, बाहर है लेकिन electric field की direction ऐसी क्यों आई, आपको मालूम है यह negative charge है, जब electric field की direction निकालते हैं तो positive charge imagine करते हैं, वहाँ पे positive charge को क्या लग रहा था, repulsion, यहाँ क्या लगेगी, attraction, क्योंकि यह negative charge है negative charge, positive charge को attract करेगा electric field की direction नहीं निकालनी आती तो गडबड है बहुत, तो क्या answer आएगा इसका, यह लिखाए मैं kq upon r square, ठीक है अब यहाँ minus rho नहीं लिख देना कहीं क्योंकि direction की बात हम कर चुके हैं separately, वो जो minus rho के current direction में change आई, it has already been considered, मालूम है मुझे, यह जो मैंने electric field का answer निकाला last में, उसकी direction यह वाली है, इसके लिए मुझे दोनों को जब मैंने sum करना है, मैंने basically क्या करना है, दोनों vectors को add करना है लेकिन वो होंगे subtract, क्यों किन दोनों के बीच में angle कितना है, 180 degree, एक एक आया आपका इस तरफ, और एक आया आपका इस तरफ, मैं बोल रहा हूं ही दो vectors को add करो, लेकिन वो होंगे subtract बोलते हैं लेकिन जब उल्टे हैं एक दूसरे से तो अपने आप से subtract हो जाएंगे, ठीक है, तो यहां पर minus रो लेने की जरूरत नहीं है, फिर मैंने यह क्या देखा, यह देखो 1 upon k की value, वही सब पूरा वही की है, कुछ नहीं नहीं चीज है 108, epsilon not answer आगया, फिर आप मैंने last निकालना है, क्या निकालना है मैंने, इसका क्या नाम रखना है, यह मैंने e, e लिखा है ना, आपने e नहीं लिखना है, आपने इस e की जगा पता क्या लिखो गया अपनी copy पे, e, p, vector और double dash, अब आपने क्या निकालना है, e, p, net e, p, will be equal to e, p, dash, minus e, p, double dash, net हो गया, मैंने लिखा है, net हागे, minus की है, आप इसका नाम रख दो e, p, यह हो गया आपका e, p, dash, यह हो गया आपका e, p, double dash, और यह calculation करो, तो इसके answer आ जाएगा, net electric field, this is the way to go with these questions, इस पहले question के अंदर, जो आपका point था, जिस पे हमने electric field निकालना था, वो दोनों spheres के बाहर था, अगला question जो अगले video में दिखाई देगा, उसके अंदर, वो जो point होगा, वो कहा होगा, वो एक sphere के अंदर होगा, दूसरे sphere के बाहर होगा, और तीसरा वाला question क्या होगा, जब दोनों sphere से के अंदर होगा, ठीक है, तो next question करेंगे, next video का wait करो, thank you